आइए जल्दी से एक एग्जाम्पल देखें। शुरू करें। फर्ज करें कि आपके पास 18 ग्राम H2O water है। एटम्स की तादाद को कैलकुलेट करें। यहाँ आप देखते हैं कि हमारे पास हाइड्रोजन के दो एटम और ऑक्सीजन का एक एटम है, ठीक है? तो हाइड्रोजन के लिए हमारे पास होगा 2 मल्टीप्लाइड बाय एवागाड्रोज नंबर, जो होगा 2 multiplied by 6.02 into ten to the power 23 atoms of hydrogen. Oxygen के लिए ये आसानी के लिए ये एवागाड्रोज नंबर से मल्टीप्लाई 1 होगा, क्योंकि हमारे पास ऑक्सीजन का सिर्फ एक एटम है। क्या ये अब तक वाज़ेह हो गया? ये अच्छा हुआ। आइए एक और एग्जाम्पल की प्रैक्टिस करते हैं। आपके पास 98 ग्राम सल्फ्यूरिक एसिड है H2SO4। आइए अलग-अलग एटम्स को देखें। यहाँ हमारे पास हाइड्रोजन के दो एटम्स, सल्फर का एक एटम और ऑक्सीजन के चार एटम्स हैं। ओके? लिहाजा हाइड्रोजन H के लिए यह हाइड्रोजन एटम्स के लिए एवागेड्रोज नंबर दो गुना है। सल्फर के लिए ये सल्फर एटम्स के लिए एवागेड्रोज नंबर सिर्फ एक है और ऑक्सीजन के लिए ये ऑक्सीजन एटम के लिए एवागेड्रोज नंबर चार गुना है। यहाँ अब तक मेरे साथ हैं? ये बहुत अच्छा है। आइए आयोनिक कंपाउंड की एक और एग्जाम्पल पर नजर डालते हैं। स्टूडेंट्स, कुछ सॉल्वेंट सब्सटेंस में आयोनाइज होते हैं ताकि कैटाइंस या एनाइंस बना सकें। ऐसे नंबर ऑफ आयंस आसानी से सब्सटेंस डिसॉल्व की नोन अमाउंट से निकाले जा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम डिसॉल्व करें 9.8 ग्राम सल्फ्यूरिक एसिड वाटर की ज्यादा मिकदार में ताकि इसे मुकम्मल तौर पर आयोनाइज किया जा सके, तो इसमें सल्फ्यूरिक एसिड का 0.1 मोल होता है। यहाँ हमारे पास दो आयंस हैं, हमारे पास हाइड्रोजन आयंस हैं और हमें सल्फेट आयन मिला है। It will yield 0.2 moles of hydrogen ions और 0.1 मोल ऑफ सल्फेट आयंस। क्यों? इसकी वजह यह है कि हमारे पास सल्फ्यूरिक एसिड में हाइड्रोजन के दो एटम और सल्फेट का एक एटम है। अगर हम टोटल पॉजिटिव चार्ज के बारे में बात करें तो फिर ये 0.2 इंटू एवागेड्रोज नंबर हाइड्रोजन आयन होंगे। हम ये जानते हैं, राइट? लेकिन नेगेटिव चार्ज भी 0.2 होगा। और ऐसा कैसे होगा? वेल, ये सिर्फ इस वजह से कि हर सल्फेट आयन के दो नेगेटिव चार्ज होते हैं। चूंकि हमारे पास पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस की तादाद होती है, इसलिए हाइड्रोजन के लिए हमारे पास दो एटम हैं। हालांकि इसका एक ही पॉजिटिव चार्ज है। दूसरी तरफ सल्फेट एक आयन है, लेकिन इस पर टू नेगेटिव चार्जेस हैं, लिहाजा ये दोबारा 0.2 होगा। क्या आपको मेरी बात समझ आ रही है? अब ये दो एटम्स की वजह से हाइड्रोजन का 0.2 इंटू 008 ग्राम हो जाएगा, जबकि सल्फेट आयन का ये 0.1 इंटू नाइंटी हो जाएगा, जो कि सल्फेट आयन का फॉर्मूला वेट है। अब मैं समझता हूं कि ये पहले तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग सकता है, लेकिन आइए हम इसे जल्दी से दोहरा लें और ये आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। वेल, आप यहां तीन चीजें कर रहे हैं। पहले आप आयंस की तादाद को देख रहे हैं, फिर आप देख रहे हैं पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस और उनकी तादाद को, और फिर आप टोटल मास को देख रहे हैं। आयंस के लिए हम जानते हैं कि हमारे पास दो हाइड्रोजन्स हैं, इसलिए हमें 0.2 मिलेगा और हमारे पास एक सल्फेट आयन है तो हमें मिलेगा 0.1। फिर पॉजिटिव चार्ज दो होंगे क्योंकि हमारे पास दो हाइड्रोजन एटम हैं, तो ये 0.2 होगा और टोटल नेगेटिव चार्जेस दोबारा 0.2 होंगे, क्योंकि अगरचे हमारे पास सल्फेट का सिर्फ एक आयन है मगर इस पर डबल नेगेटिव चार्ज है।